अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छे लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आज हम बनाएंगे दही बड़े इसके लिए मैंने एक कब उड़त दाल, एक छोड़ा चमच चना दाल को 4-5 गंटे बिगो दिया है ये देखिए है मेरी दाल बिलकुल अच्छे से भीग गई है उड़त की अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बनाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको इसमें बिलकुल पानी एड़ नहीं करना है जो बैटर होता है वो बिलकुल थिक होता है इसलिए पानी एड़ करेंगे तो उसकी कंसिस्टेंसी बिगड़ जाएगी तैयार पेस्ट को एक बरतन में निकाल लें और प्रोसेस फॉलो करते होए बागी का पेस्ट भी बना लेंगे अब हम स्पून की साइटा से पेस्ट निकाल लेंगे अब हमें इसे पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करना है एक बार फिर हम इसमें डालेंगे आधा कब पानी ज्यादा पानी एट ना करें आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी थोड़ी से थिक है इसलिए थोड़ा साइस को हमें लूज करना है स्वाधरुसार नमक डालेंगे अब इस पेस्ट को हमें लगबख 10 मिनिट तक अच्छी तरीके से फेट ना है थोड़ी सी मैनत लगेगी पर जो हमारे दही बड़े बनेंगे वो बहुती सॉफ्ट बनेंगे बहुती अच्छे बनेंगे बिलकुर उसमें घुटलिया नहीं पड़ेगी इसलिए 10 मिनिट तक आप इसको जरूर फेट ले लगबख 10 मिनिट तक फेट ना है अच्छी तरीके से फेट लिया है हमने इस पेस्ट को अब हम इसके पकोड़े बना लेंगे हाथ की साहिता से बना रही हूँ मैं इसके लिए मैंने एक चप्टे तलवे की लिए उसमें बिल्कुल कम तेल डाला है और आप देख सकते हैं प्रोसेस आपको इस तरीके से फॉलो करना है कैसे आपको पकोड़ी का आधा सिरा बाहर की तरफ ही रहना चाहिए बिल्कुल पूरा आपको पकोड़ी डुबानी नहीं है तेल के अंदर अब एक स्पून की सा साथिया तरन कर लेंगे और दोनों तरफ से अच्छी तरफ से तलेंगे लाइट ब्राउन होने पर हम इनको बाहर निकालेंगे गैस को आपको मीडियम पर रखना है ना जदा फूल रखना है ना जदा दीमा अब हम बाकी का जो पेस्टे उसके भी सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए बड़े बना लेंगे चमबच की साइता से तेल डाल दें उपर की तरफ टर्न भी करना है इनको बहुत ही सावधानी से आप ये करें तेल के छीटे आपके उपर ना लगे आप अपने आपको इंजर्ड ना कर ले जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे बाकी के बड़े भी रेडी हो गए हैं अब हमें इनको ठंडे पानी में एक गंटे के लिए बिगो ना आए सोक कर लेंगे अच्छे से जितने आपको चाहिए उतने आप कर सकते हैं और बाकी के आप साइड में रख सकते हैं जब तक हमारे बड़े सोक हो रहे हैं पानी में हम दही तियार कर लेंगे इसके लिए मैंने एक लिटर दूद का दही जमाया है इसको मैं अच्छी तरीके से फेट रही हूँ ताकि इसमें कोई भी गुटलिया ना रहे फेटने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले एक चमज डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चमज डालेंगे जीरा पाउडर एक छोटा चमज डालेंगे शक्कर स्वाद अनुसार डालेंगे हम इसमें काला नमक और इसको अच्छी तरह से फेट लेगे मैंने ये मसाले इसमें डाले है क्योंकि सारा जो टेस्ट है एक जिसा रहेगा क्योंकि हम बहुत बार कभी कम मिर्ची ड़ जाती है कभी नमक कम हो जाता है इसलिए आप ऐसे दही बना ले ताकि दही बड़े स्वाद बने दही तैयार हो गया है अब हम बड़े हमारे सोक हो गए इनको हतेली के बीच में रखके अच्छी तरह से दबा के सारा पानी निकाल ले एक सर्विंग बोल में ले ले दो बड़े रखेंगे हम इसमें अब हम इस पे दही डालेंगे दो से थीं चमज दही डालने के बाद हम इस पर डालेंगे इमली की चटनी इमली की चटनी की रेसिपी मैंने पहले पोस्ट कर दिये गाईज इसलिए आप वो रेसिपी भी देख सकते हैं मैं लिंक शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थोड़े से हम इस पर डालेंगे चाट मसाला हमारे दही बड़े तैयार है डू ट्राइज रेसिपी गाईज समझ है बहुत ही अच्छी रेसिपी है आप गर पर बना के आसानी से खा सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले